नमस्कार आप देख रहे हैं दाफुल जड़ी और मैं शूति जोतिश में रतनों को बेहग महत्रपूर माना गया है रतनों का सम्मंद हमारे आने वाले भविश्य से जोड़ कर देखा जाता है कहते हैं कि अपनी परेशानियों के लोप यदी किसी जानकार जोतिशी से परामर्ष लेने के बाद रतन धारन किया जाये तो इससे व्यक्ति के जीवन की परेशानिया दूर, कम या खत्म होने लगती है हाला कि इसके लिए बेहत आवश्यक है कि आपको रतन की सही जानकारी होनी चाहिए इसी क्रम में आज हम बात करेंगे नीलम रतन के बारे में आईए सबसे पहले जान लेते हैं कि कैसा होता है ये नीलम रतन वैदिक जोतिश शास्त्र के अनुसार नीलम रतन का सम्मंद शनी ग्रह से होता है या नीले रंका होता है जिस प्रकार किसी जातक की कुंडली में अगर शनी शुक भाव में होते हैं तो वे उस व्यक्ति के जीवन में सभी प्रकार के सुक, सुविधा और एशो आराम को भर देते हैं जब भी नीलम रतन धारन करें तो इस बात का ध्यान रखें कि नीलम हमेशा उत्तम क्वालिटी का ही होना चाहिए आईए अब जानते हैं कि नीलम की क्या है पहचार जोतिश की माने तो असली नीलम वह होता है जो छूने पर मुलायम लगे और यह चिकना होता है इसमें धारिया भी होती है और इसमें से कुछ किर्णे भी निकलती है अगर किसी छोटे से रेशे या तिनके को इसके पास लाया जाए तो वह तिनका उससे चिपग जाता है कैसे पहचाने नीलम शुपफल देगा या अशुपफल आईए जानते हैं जो तिशियों की माने तो अगर नीलम रत्न को नीले कपड़े में बांध कर पकिये के नीचे रखना चाहिए अगर इस दोरान आपको सोते समय अच्छे सपने आते हैं तो यह आपको शुपफल देने वाला है इसे पंच धातू या चांदी की अंगूठी में पहनना चाहिए सोने में नीलम धारन करना सही नहीं माना जाता है शनिवार मत्यरात्री को इसे धारन करने का सही समय माना जाता है नीलम को बाय हाथ की उंगली में पहने और साथ में जलतत्व का रत्न भी धारन करें चौकोर नीलम बहतर और शुप होता है इसे धारन करने से पहले भगवान शिव और शनी देव को जरूर समर्पित करें इन सब नियुमों को जानने के बावजूद इसे किसी जोतिश विशेशक्य की सलाग के अनुसार ही धारन करना चाहिए आए जानते हैं नीलम कैसे होता है फाय देमन नीलम ये कैसा रत्न होता है जो अपना प्रभाव अतिशिक्र ही दिखा देता है इसे पहनने के सकरात्मग परिणाम की ही तरह ही नकरात्मग परिणाम भी होते हैं ग्रानव शक्त्रों और समय की गड़ना के अधार पर ही से धारन करना चाहिए नीलम धारन करने से धंधानने और मान सम्मान में विद्धी होती है आपको करियन में सफलता मिलती है स्वास्त हमीशा सही रहता है और आपके वंच में भी विद्धी होती है आईए जानते हैं कि इन राशी के लोगों के लिए फायदेमंद है नीलम आपको बताने कि मेश और विशब राशी के जातक बिना किसी संदे के नीलम रत्म धारन कर सकते हैं लेकिन इसको पहनने से पहले अपने जोतिशी से कुंडली दिखाना जरूरी होता है वही कन्या राशी के जातकों के लिए नीलम धारन करना भी फायदेमंद होता है तुला राशी के जातकों के लिए नीलम शुप फल दाई है मकर राशी के लोगों के लिए नीलम रत्म से ज् नहीं देता जिन लोगों को यह शुफल नहीं देता उन्हें स्वास्त समंद्धी समस्याओं का सामना करना पड़ता है धन हानी होने लगती है या फिर किसी बड़ी दुर्खटना के वे शिकार हो जाते हैं इसलिए जरूरी है कि जोतिशी के अनुसार ही इस रत्न को धारन करन चाहिए तो इस पूरी जानकारी पर आपका क्या कहना है अपनी राय और प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और साथी साथ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले और मुझे दीजे जाज़त धन्यवाद